नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हर माह कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को मासिक शिवरात्रि मनाई जाती है। इस व्रत की महिमा से व्यक्ति दीर्घायु, ऐश्वर्य, आरोग्य, संतान एवं विद्या आदि की प्राप्ति करता है एवं अंत में शिवलोक जाता है। भविष्य पुराण के अनुसार इस दिन भगवान शिव की पूजा के साथ साथ शिव परिवार के सभी सदस्यों की उपासना करनी चाहिए। सुख शांति की कामना से इस दिन शिव जी का पूजन किया जाता है। इस दिन शिवलिंग पर पुष्प अर्पित करने तथा शिव मंत्रों के जाप करने से विशेष फल की प्राप्ति होती है। कार्तिक मासिक शिवरात्रि का व्रत साल 2021 में 3 नवंबर 2021 को है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि चतुर्दशी की तिथि क्या रहेगी, निशिता पूजन का समय क्या रहेगा और क्या है पूजन की विधि। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी मासिक शिवरात्रि व्रत की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलते रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। मासिक शिवरात्रि के दिन व्रती को सूर्योदय से पूर्व उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाना चाहिए। उसके बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करना चाहिए और व्रत का संकल्प लेना चाहिए। यदि मंदिर नहीं जा सकते तो घर पर ही रह के पूजन कर सकते हैं। सबसे पहले शिव जी के समक्ष पूजा स्थान में दीप प्रज्वलित करें। फिर घर पर शिवलिंग है तो दूध और गंगा जल आदि से अभिषेक करें। शिवलिंग पर बेलपत्र, धतूरा आदि अर्पित करें। इस दिन भगवान शिव के साथ माता पार्वती की भी पूजा करनी चाहिए। पूजा करते समय नमः शिवाय मंत्र का जाप अवश्य करते रहे। भगवान शिव को भोग लगाए और आरती करें। पूरा दिन निराहार रहे। शाम के समय एक बार फिर से भगवान शिव की पूजा करने के पश्चात व्रत का पारण करें। कार्तिक मासिक शिवरात्रि का व्रत साल 2021 में 3 नवंबर 2021 दिन बुधवार को है। कार्तिक कृष्ण चतुर्दशी तिथि का प्रारंभ होगा 3 नवंबर की सुबह नौ बजकर दो मिनट पर, समाप्ति होगी 4 नवंबर की सुबह छह बजकर तीन मिनट पर। निशिता काल पूजा का समय रहेगा 3 नवंबर 2021 दिन बुधवार को रात के ग्यारह बजकर उनतालीस मिनट से बारह बजकर इकतीस मिनट तक। कुल अवधि रहेगी पूजा के लिए बावन मिनट की। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।